इंडिया न्यूस 24 आउर करते हैं कि मंदीच चाही हुई है यह भी पढ़े सरकार में जारी किया आंक्राक 2,178 में GDP ग्रोट गटकर 6.5 पीस अदी रहने की उमीद नस्लोट डाउन इन जनवरी पांच 2018 GDP सकल घरे लूपाद अनुमान जारी होने के बाद जिसमें वितवर्ष 2,178 के लिए वृद्धी दर 6.5 पीस अदी रहने का अनुमान लगाया गया है पूर्व वित्वमंत्री ने कहा कि सरकार ने बड़े बड़े दावे किये थे जो हवा में उड़ गए उन्होंने कहा हाल में ही पैदा हुआ सामाजिक को संतोश आर्थिक मंदी की प्रत्यक्षब्ल व्यक्ति है जिसे सरकार सुविधा पूर्वक्षिपा रही थी अब वक् जाए कुछ ठोस काम करके दिखाए यह भी पढ़ें गबबर सिंग्तिक्स के बाद जीडीपी को राहुल ने दिया यह नाम पीम मोदी और अरंजेखली पर पसा तंच चिदाम्रुम ने कहा कि निवेश की तस्वीर पूरी तरह से निराशा जनके और राजकोशिक घाटा बजात अनुमानों को पार कर रहा है जो की जीडीपी का 3.2 फीस अदी रहले का अनुमानित था उन्होंने कहा अब कोई भी गलत बयानी और बयानबाजी वास्तविक्ता को नहीं चिप सकती उन्होंने कहा हमारा डर और चेतावडी सही साबित हुई है जीडीपी की विकास दर वितवर्ष 2,1516, 2,1617 और 2,1718 अनुमानित मैं क्रमश 8.00 फीस अदी 7.01 फीस अदी और 6.05 फीस अदी है ये आंकडे ये हसाबित करते हैं कि मंदी चाही हुई है आर्थिक गटी विदियों अविकास दर में गिरावट का मदलब लाखो नौकरियों का नुकसान है विदियो इस साल जीडीपी घटने का अनुमान उन्होंने कहा नई परियोजनाओं की घोशना कम हुई है नई निवेश काफी कम है अनौपचारिक क्षेत्र अभी भी नोपनी के दुश्प्रभावों से उगर नहीं बाएं हैं नौकरी स्रिजिन की हालत अत्यंत बुरी है प्रिशीक शेत्र बुरी तरह प्रभावित है और गाउं में विपुल निराशा है उन्होंने कहा एक निर्पेक्षा कलंसे भारतिय वर्थ या वस्था में गंभीर कमजोरियों का पता चलता है इंपुट भाशा हिंदी न्यूज से जोड़े अन्या अपटीट लगतार हासिल करने के लिए हमें फेस्बुक और गूगल प्लास पर जॉइन करें ट्विटर पर फॉलो करें